हिसार में चली चोधरी रंजी चोटाला की लहर हर्याया की होट सीग हिसार पर जहां कुछ दिन पहले तक बीजेपी और कांग्रेस की काटे की टकर नज़रा रही थी वहीं आप कांग्रेसियों की आपसी गुटबाजी और देश रोधी सोच के कारण वो काटा निकलता नज़रा रहा है बीजेपी उमीदवार रंजी सिंग चोटाला की साफ चबी और इमानदार नेत्वत की वज़े से हिसार में लहर बदल गई है बीजेपी की पक्ष में लहर को लेकर चुनावी रंणीती कार कई अनुमाल लगा रही है सांसत बनते ही मंत्री बनने के चांस पूरे देश में चल रही नरिन्दरबूरी की तूफानी लहर को देखते हुए सभी को पता है केंदर में बीजेपी की सब्ता आनी है इसी वज़े से हिसार की जागरुक जनता को भी पता है कि अगर कांग्रेसी उमीदवा जीत भी गया तो क्या ही कर लेगा वहीं अगर रंजी चोटाला को जिता दिया गया तो उनका मोधी टीम में शामिल होना लगबक तैमाना जा रहा ह जिसकी वज़े से हिसार ही हर्याना की लोगों को भी विकास की बड़ी उमीद है साफ सुत्रा इतिहास एक बार फिर रंजी से आस रंजी चोटाला के राजनितिक अनुबव और इमानदाच छवी को देखते हुए भी हिसार की जनता उनको वोट करने का मन बना रही है पहले की चंडीगण के साथ साथ प्रदेश के कई हिस्सों में जनता दर्वाल लगा कर भी लोगों की समस्या का समधान करने के लिए जाने जाते हैं वहीं विरोधी पाठी की उमीदवार को जनता कई बार खरी खोटी सुना चुकी है जिसे तैय है कि कांग्रिस के हाथ को हर्याण का साथ नहीं मिलने वाला है